कई बार आंदोलन और ज्ञापन देने के बाद भी केपीसीएल और कर्नाटक एमटा कंपनी ने परियोजना प्रभावित लोगों की समस्याओं का समाधान नहीं किया है।
उनके बीच हुआ समझौते का भी पालन नहीं किया है। आज का आंदोलन भाजपा का एल्गार है। हम हाथ जोड़कर समस्या सुलझाने आए हैं। कंपनी अगर नहीं मानती है तो हमें हाथ छोड़ के आना पड़ेगा। 28 अक्टूबर तक किए गए समझौते का पालन करें, ऐसा इशारा देते हुए विधान लोक लेखा समिति के अध्यक्ष विधायक सुधीर मुनगंटीवार ने बरांज की खुली कोयला खदान को बंद कर दिया। वे मंगलवार को भारतीय जनता पार्टी की ओर से बरांज खुली कोयला खदान में कोयला खदान बंद करने के आंदोलन का नेतृत्व करते हुए एक जनसभा को संबोधित कर रहे थे। इस समय भाजपा जिला अध्यक्ष देवराव भोंगले, महानगर जिला अध्यक्ष डॉक्टर मंगेश गुलवाड़े, जिप अध्यक्ष संध्या गुंडोले और भाजपा पदाधिकारी लोक प्रतिनिधि मौजूद थे। विधायक मुनगंटीवार ने इस समय मांग की कि समान काम के लिए समान वेतन लागू कर श्रमिकों को कोयला मजदूरी अधिनियम के तहत भुगतान किया जाए। ठेके के अनुसार पाँच लाख रुपए का तत्काल भुगतान करे, प्रकल्पग्रस्तों का पुनर्वसन करें आदि मांग की। सौ ग्राम आंदोलन के नेता जब तक परियोजना प्रभावित लोगों की समस्याओं का समाधान नहीं हो जाता तब तक आंदोलन जारी रहेगा। बरान क्षेत्र में जिला परिषद की सड़कों पर भारी यातायात बुधवार से बंद कर दिया जाएगा। आंदोलन में एक नेता और 100 ग्रामीण भाग लेने की घोषणा की गई थी। इस तरह बंद की गई कोयले की खदान भाजपा कार्यकर्ताओं ने बरांज खुली खदान के प्रवेश द्वार पर मार्च किया। सड़क को जेसीबी मशीन से खोदा गया और खदान को बंद कर दिया गया।
आणि काय इशारा दिलाय?
अन्यायाची परिसीमा झाली. इथं कर्नाटक एमटा नावाची कोळसा खदान जेव्हा आली तेव्हा या ठिकाणच्या बरांज मोकासा व चेक बरांज या शेतकऱ्यांच्या शेती घेताना करार झाला. या करारामध्ये स्थानिक लोकांना नोकरी देऊ, नोकरी दिली नाही तर प्रकल्पग्रस्तांना पाच लक्ष रुपयाचा विशेष निधी देऊ, या ठिकाणी त्यांना वेजेस देऊ, वेतन देऊ, पी एफ देऊ असं सांगितलं. आणि आज या ठिकाणी शेतकऱ्यांच्या कोणत्याही मागण्या पूर्ण न करता कोळसा खाण सुरू केली. उपाध्याय नावाचा हा कोळसा खानचा पश्चिम बंगालमधला व्यक्ती इथं अन्याय करतोय, दडपशाही करतोय, तानाशाही करतोय. आज यांच्या जेवण्यामध्ये आज कोळशाचा भुकटी इथं खावी लागते. याच्या विरुद्ध भारतीय जनता पार्टीचे जिल्हा अध्यक्ष देवरावजी, या ठिकाणचे पंचायत समिती सभापती ठेंगणेजी, नरेंद्र जीवतोडेजी व इतर सर्व प्रकल्पग्रस्त बांधवांनी आंदोलन सुरू केलं आहे. आमची चेतावणी आहे.